हेलो बच्चों, Make It Easy Skills के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। अगर आप लोग भी सोच रहे हैं फॉर्म भरना है ना एमपीटीओ का, ट्रेनिंग ऑफिसर का, तो उससे पहले आप लोगों को कुछ बातें जाननी पड़ेंगी, जैसे कि पिछली बार पेपर का लेवल किस प्रकार का था। मैथ्स और रीजनिंग की अगर हम बात करते हैं, मैथ्स और रीजनिंग अगर हम खासकर बात करते हैं, तो इसमें हमें थोड़ा ये पता करना पड़ेगा पिछली बार का पेपर किस टाइप का आया था, ताकि अब की बार का जो पेपर है उसके लिए हम क्या कर सकें, अपने आप को प्रिपेयर कर सकें। बिना पिछली बार का लेवल जाने हुए अब की बार आप लोग या अब के बार का जो एग्जाम होने वाला है उसकी प्रिपरेशन अगर करोगे तो कहीं ना कहीं तो आपके पास थोड़ा सा डिफरेंस आ जाएगा, और ये रिस्क बिल्कुल नहीं लिया जा सकता कि जरा सा भी डिफरेंस और आप लोग क्या हो जाओगे, मेरिट से बाहर आ जाओगे। तो चलिए सबसे पहले क्या करेंगे कि जो इससे पहले का पेपर हुआ था 2022 का, उसमें सॉल्व करते हैं और देखते हैं कि मैथ्स और रीजनिंग का लेवल किस टाइप का था, और फिर एनालाइज करेंगे कि आपकी बार किस लेवल का आ सकता है। देखेंगे क्वेश्चन जो है वो कैलकुलेटिव ज्यादा है या फिर एनालिटिकल ज्यादा है, है ना, जहां पर आपको थोड़ा सा लॉजिक लगाना पड़ता है। तो चलिए सबसे पहले क्या करते हैं, क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं। सबसे पहले रीजनिंग का पोर्शन इसमें सॉल्व करते हैं और देखते हैं कि भाई किस टाइप की उसने हमें रीजनिंग दी थी, ताकि धीरे धीरे हमें पता चलता रहे कि भाई लेवल कैसा है, कि पिछली बार कैसा था और अब की बार कैसा हो सकता है। तो सबसे पहले उसने हमें क्वेश्चन जो दे रखा है वो दे रखा है किसका, कोडिंग डिकोडिंग का, जहां पर अल्फाबेट टू अल्फाबेट की कोडिंग हो रही है, और अल्फाबेट टू अल्फाबेट अगर कोडिंग होती है तो या तो वो रिपीट कर रखा होता है या फिर वो रिवर्स कर रखा होता है या फिर आपका गैप दिया होता है। जैसे यहां पर हमें दे रखा है डी आर यू एन और इसका कोड दे रखा है ई एस टी और एम। तो यहां पर अगर हम देखें सबसे पहले क्या हुआ है, प्लस वन हुआ है, उसके बाद भी प्लस वन हुआ है, फिर क्या हुआ आपके पास माइनस वन, और फिर आपके पास क्या हुआ है, माइनस वन हुआ है। यानी शुरू के दो प्लस वन, आखिरी के दो माइनस वन, क्या यह सही हमने देखा है? तो अगला एग्जाम्पल भी हमारे पास है एस आई जी एन और इसका कोड दे रखा है टी जे एफ और एम। देखते हैं भाई क्या ठीक ठाक लग रहा है कि नहीं लग रहा है। ये भी आपके पास क्या हुआ है, प्लस वन हुआ है, आई के बाद जे, एफ के बाद क्या आता है आपके पास माइनस का वन, क्योंकि जी से पहले क्या आता है आपका एफ आता है। ठीक है, अब हमें पता चल गया पैटर्न क्या चल रहा है। तो बिल्कुल बेसिक सा था, ऐसे नहीं कि बहुत टफ। कोडिंग डिकोडिंग का ये क्वेश्चन पिछली बार का बहुत सिंपल सा था, बहुत ज़्यादा डीप में वो नहीं गया, और ऑब्वियस सी बात है बहुत ज़्यादा डीप में वो जाएगा भी नहीं, क्योंकि टेक्निकल वाले बच्चों को अगर नॉन टेक भी देना होता है तो वो थोड़ा सा वहाँ पर उसका हाथ क्या रखते हैं, अपना हल्का ही रखते हैं। तो हमें पता करना था जे ई टी एस का कोड क्या होगा, तो पहले दो को प्लस कर दो, जे के बाद क्या आता है के आता है, ई के बाद क्या आता है एफ आता है, उससे पहले क्या कर दो माइनस कर दो, यहाँ पर एस आ जाएगा, यहाँ पर आर आ जाएगा। प्लस वन माइनस वन हमने करा, के एफ एस आर हमें आंसर मिलना चाहिए, और ऑप्शन बी हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो सबसे पहला क्वेश्चन जो कोडिंग डिकोडिंग का था वो सिंपल सा है।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास नंबर सीरीज सीरीज वाले चैप्टर से दे रखा है, जहां पर अल्फाबेटिकली जो सीरीज है उसमें गैप आपका दे दिया गया है, यानी बीच के कुछ अल्फाबेट हैं वो गायब कर दिए गए हैं। इस टाइप के क्वेश्चन को करने के लिए सबसे पहले काउंट करो कितने हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह। पंद्रह की अगर हमारे पास सीरीज होती है तो हम पांच गुणा तीन यानी पांच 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 के हिस्से में उसको तोड़ देते हैं, तीन और दो पांच। फिर देखते हैं कि क्या कुछ कॉमन है कि नहीं है। इसके लास्ट में डबल ए, इसके लास्ट में डबल ए, तो इसके लास्ट में भी डबल ए ही होगा। अब और कंपेयर करो, लास्ट में B double A, B double A, तो यहां पर भी क्या होगा आपका बी डबल ए। फिर क्या बनी आपके पास, हमें पता चला कि भाई ए की सीरीज तो चल रही है, ए की जैसे सारे के सारे पार्ट हैं, ए बी डबल ए, तो ये भी ए बी डबल होगा, ये भी ए बी डबल ए होगा। अब इसने तो पूरी सीरीज बनाकर दे दी, double A B double A, double A B double A, double A B double A. क्या क्या भरा हमने, हमने भरा ए शुरू में चार बार, फिर बी भरा, फिर ए आपका दो बार। ऑप्शन देखें जहां पर चार बार ए कंटिन्यू आ रहा है, कौन सा ऑप्शन में आ रहा है, बी वाले ऑप्शन में। तो यहां पर भी सिंपल सा क्वेश्चन था, बहुत ज्यादा टफ नहीं था। नेक्स्ट आपके पास पेपर कटिंग, पेपर फोल्डिंग, यानी नॉन वर्बल का भी क्वेश्चन उसने दे दिया है, कोई दिक्कत नहीं है, इसको भी सॉल्व करते हैं। सारा का सारा खेल यहां पर किसका है, देखने का और आगे इसको सॉल्व करने का। अब उसने अलग अलग टाइप से पेपर को फोल्ड करा है, पहले उसने काटा, फिर उसने यहां पे फोल्ड करा, फिर उसने यहां पे फोल्ड करा। अब हम क्या करेंगे कि जैसे इस फोल्ड को खोलेंगे तो ये वाला ब्लैक सर्कल यहां पर आएगा, ये वाला ट्रायंगल इधर और ये वाला ट्रायंगल आपके पास यहां पर आ जाएगा। कंपेयर करो कि कहां पर ऐसी ऐसी आकृति बन रही है, तो अगर हम देखें तो इससे हमें यह पता चला कि ये वाला ऑप्शन नहीं हो सकता, क्योंकि ये जो ट्रायंगल बाहर की साइड देख रहे हैं अब वो आपके पास लेफ्ट की साइड देखेंगे, यानी राइट की साइड देख रहे थे, किसकी साइड देखेंगे, लेफ्ट की साइड देखेंगे। अब यहां पर हमने क्या देखा कि इसको अगर हम बनाएंगे तो भाई ये वाला ट्रायंगल इस तरीके से दिखाई देगा, बीच का स्क्वायर इस तरीके से और ये वाला ट्रायंगल इस तरीके से। दो ट्रायंगल के बीच में क्या होना चाहिए, स्क्वायर होना चाहिए। दो ट्रायंगल के बीच में स्क्वायर होना चाहिए था, यहां पर तो नहीं है। दो ट्रायंगल के बीच में स्क्वायर होना चाहिए था, लेकिन जब हमने देखा यहां पे दोनों ट्रायंगल एक दूसरे को सामने की साइड देख रहे हैं, तो हमारा जो आंसर होगा उसमें भी सामने की साइड देखेंगे। यहां पर देखो जरा, वो दोनों सेम साइड देख रहे हैं, तो ये क्या हो जाएगा आपका, गलत हो जाएगा। बचा सिर्फ और सिर्फ एक ऑप्शन, आंसर हमारा होगा ए। ये भी नॉर्मल सा क्वेश्चन, बहुत ज्यादा टफ नहीं था। नेक्स्ट, अगला वेन डायग्राम का क्वेश्चन दे रखा है, जहां पर हमें जस्टिफाई करवाना है विडोज को, वुमेन को और डॉक्टर्स को। हमें पता है अगर कोई विधवा है तो 100% वो क्या होगी, वुमेन होगी। हमारा आंसर वो होगा जहां पर एक कंप्लीट सर्कल दूसरे के अंदर आएगा, एक कंप्लीट सर्कल दूसरे के अंदर आना चाहिए, तो इन दोनों में से एक क्या हो सकता है, हमारा आंसर हो सकता है। फिर हमने देखा डॉक्टर की वो बात कर रहा है, हमने सोचा यार कोई विधवा भी तो डॉक्टर हो सकती है और एक महिला भी डॉक्टर हो सकती है, है ना, यही तो है विधवा, महिला और डॉक्टर। तो विधवा भी डॉक्टर को टच करेगी, डॉक्टर के सर्कल को, और औरत भी करेगी, तो इसका मतलब एक सर्कल बाकी के दो को टच करना चाहिए। ये तो टच ही नहीं करना है, कर रहा है, हटाओ इसको। ये विडोज का सर्कल होगा जो सारी की सारी क्या होंगी, वुमेन होंगी, और ये होगा आपका डॉक्टर का सर्कल। डॉक्टर का सर्कल विडोज को भी टच करेगा क्योंकि विधवा भी डॉक्टर हो सकती है, और डॉक्टर का सर्कल आपका वुमेन को भी टच करेगा क्योंकि वुमेन भी डॉक्टर हो सकती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, अच्छा क्वेश्चन था, ठीक ठाक क्वेश्चन था, बस वही बात है किस तरीके से आप लोग देख रहे हो। जिस तरीके से क्वेश्चन को देखोगे उसी तरीके से आप लोग को लगेगा। नॉर्मल रिलेशन, सही रिलेशन निकालोगे तो सही आंसर आएगा। नेक्स्ट, अब हमें पता करना है कि भाई इसमें अगला नंबर क्या आएगा, यानी नंबर एनालॉजी आपको यहां पर दे रखी है। जब आपको बहुत बड़ी संख्या दिखे तो समझ जाओ क्वेश्चन बहुत सिंपल सा है, तो हम क्या करेंगे, इसके डिजिट को प्लस करेंगे। डिजिट को प्लस करेंगे तो हमें शायद अपना आंसर मिल जाए, कोशिश करते हैं मिल जाए, मजा आ जाएगा। दो और चार छः और छः बारह और एक तेरह, तेरह और आठ कितना इक्कीस। तो यहां से पता चला जो इतनी बड़ी संख्या दिख रही है ना महाभारत जैसी, उसमें डिजिट्स को जोड़ो और जो भी जोड़ के आएगा वही आपका आंसर। आठ और सात पंद्रह और पांच बीस और पांच कितना पच्चीस, खत्म। नॉर्मल सा क्वेश्चन, लेकिन बस वही है कि किस तरीके से आप चीजों को देख रहे हो, है ना। अभी तक हमने देखा तो बहुत ज्यादा टफ क्वेश्चन नहीं आया। अब आपके पास मैथ्स स्टार्ट हो चुकी है क्योंकि क्वेश्चन हमारे रीजनिंग के हो चुके हैं। और रीजनिंग में हमने देखा कि कोडिंग डिकोडिंग का क्वेश्चन था, एनालॉजी का क्वेश्चन, एनालॉजी का क्वेश्चन था, वेन डायग्राम का क्वेश्चन था, एक क्वेश्चन आपके पास किसका दे रखा था, आ, क्या बोलते हैं उसे, नॉन वर्बल का दे रखा था, ठीक है। एक क्वेश्चन हमारा कोई सा छूटा क्या, सीरीज का क्वेश्चन। तो पांच चैप्टर थे, सबके एक एक क्वेश्चन दे रखे थे बिल्कुल बेसिक से। तो ये चैप्टर थे जिसका क्वेश्चन इसमें आए हैं। और लेवल देखा नॉर्मल सा लेवल था, बहुत ज्यादा टफ नहीं था। टाइम का ध्यान रखना, बस टाइम की अगर कमी है तो सिंपल क्वेश्चन भी आपको टफ लगेंगे। नेक्स्ट, 24 किलोमीटर दूरी तय करते समय एक व्यक्ति ने ध्यान दिया कि एक घंटे 40 मिनट चलने के बाद उसने जो दूरी तय करी है वो शेष दूरी का पांच बटे सात है। हमारे पास टोटल डिस्टेंस कितनी है 24 किलोमीटर, तो मान लेते हैं शुरू में उसने कितना डिस्टेंस तय करा x। शुरू में उसने x distance तय करा तो बचा हुआ डिस्टेंस कितना होगा 24 माइनस एक्स। अब कंपैरिजन सारी यहीं की यहीं चलती है कि शुरू में जो उसने डिस्टेंस तय करी है वो बराबर होनी चाहिए बची हुई दूरी का सात बट, पांच बटे सात। तो ये है हमारे पास चली गई दूरी, ये है हमारे पास बची हुई दूरी, और बची हुई दूरी का क्या होना चाहिए था पांच बटे सात। इस सात की मल्टीप्लाई यहां पर कर दो तो ये सेवन एक्स हो जाएगा, इस फाइव की मल्टीप्लाई अंदर कर दो तो चौबीस पंजे कितना हो जाएगा एक सौ बीस माइनस का फाइव एक्स, माइनस का फाइव एक्स अगर हम इधर लाते हैं तो कितना हो जाएगा ट्वेल्व एक्स हो जाएगा, बराबर बचेगा एक सौ बीस, तो x बराबर कितना हो जाएगा दस। यानी शुरू में एक घंटा चालीस मिनट में जो उसने डिस्टेंस तय करा है वो दस किलोमीटर तय करा है, तो डिस्टेंस हमारे पास दस किलोमीटर है, समय है हमारे पास एक घंटे और चालीस मिनट। लेकिन अगर आपको इसको सॉल्व करना है ना तो एक सिंगल यूनिट में कन्वर्ट करना पड़ेगा। मिनट को मैं क्या करता हूं आवर्स में कन्वर्ट करता हूं, डिवाइडेड बाय कितना सिक्सटी करके। अब ये आवर्स में कन्वर्ट हो चुका है दो बटे तीन, तो हमारे पास समय है एक घंटा प्लस दो बटे तीन। कैलकुलेट करेंगे, एलसीएम हमारे पास तीन आएगा, तीन एकम तीन और दो पांच, तो हमारा जो समय है वो कितना है पांच बटे तीन घंटे।
अभी भी सॉल्व नहीं हुआ है क्योंकि हमें पता करना है उसकी स्पीड, लेकिन वो भी मीटर पर सेकंड में। तो पहले स्पीड निकालते हैं। स्पीड बराबर क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन टाइम। डिस्टेंस हमारी 10 किलोमीटर तय करी गई है और इसको तय करने में जो हमें टाइम लगा है वो है पाँच बटे तीन घंटे। तो डिस्टेंस अपॉन टाइम पाँच बटे तीन होल अपॉन में फ्रैक्शन होता है तो वो ऊपर जाता है, पाँच दस गुणा पाँच बटे कितना हो जाएगा तीन। लेकिन एक चीज ध्यान रखना, डिस्टेंस हमारी किलोमीटर, ये डिस्टेंस किलोमीटर पर आवर कैसे हो गई भाई साहब? डिस्टेंस हमारी किलोमीटर पर है, समय हमारा आवर्स में है, तो स्पीड भी हमारी किलोमीटर पर आवर में होगी। होगी कि नहीं होगी किलोमीटर पर आवर में? बिल्कुल होगी। तो अब हम क्या करते हैं, किलोमीटर पर आवर को कन्वर्ट कर लेते हैं। किसमें कन्वर्ट करते हैं? मीटर पर सेकंड में। मीटर पर सेकंड के लिए क्या करना पड़ता है आपको, पांच बटे कितना, अट्ठारह। बस इस तरीके से क्या करना है आपने, सॉल्व करना। तो जैसा जैसा बोला गया है बस वैसा वैसा हम लोगों ने करता जाना है। किलोमीटर पर आवर को metre per second, metre per second को किलोमीटर पर आवर आप लोग आराम से बना सकते हो। तो हमारे पास जो डिस्टेंस तय किया गया था जैसा जैसा उसने बोला वो कितना था, 10 किलोमीटर। क्यों? क्योंकि उसने जो दूरी तय करी है शुरू में वो बची हुई दूरी का कितना था, पाँच बटे सात था। सॉल्व हमने करा कितना आ गया, 10 किलोमीटर आ गया है ना। इसको हमने सॉल्व करा कितना आ गया, 10 किलोमीटर। 10 किलोमीटर का डिस्टेंस जो है वो एक घंटा और कितने मिनट में तय करा गया है, 40 मिनट में, यानी पांच बटे कितना हो जाएगा आपके पास, तीन हो जाएगा। ठीक है, अब हमें स्पीड निकालने के लिए डिस्टेंस अपॉन किसका यूज करना है, टाइम का। डिस्टेंस हमारे पास कितना है, 10 किलोमीटर, टाइम हमारे पास कितना है, पांच बटे तीन। अच्छा ये पांच बटे तीन है, मैंने गलती से लिख दिया है, तीन ऊपर चला जाएगा तो 10 गुणा तीन बटे कितना हो जाएगा, पांच। लेकिन ये 10 गुणा तीन बटे पांच जो है ये किलोमीटर पर आवर में है, इसको कन्वर्ट करो मीटर पर सेकंड में। मीटर पर सेकंड के लिए पांच बटे अट्ठारह करते हैं, जीरो पांच से पांच कटेगा, फिर दो से काटेंगे, दो पंजे दस, दो तिया छः, हमारे पास जो स्पीड आ जाएगी वो आ जाएगी पांच बटे तीन। तो क्वेश्चन में कुछ भी टफ नहीं था, सिंपल सा क्वेश्चन था। हाँ बस यह है कि थोड़ा सा लॉजिकल क्वेश्चन था और थोड़ा सा कैलकुलेटिव था ये, बस लेवल के तौर पर अगर इसको देखें तो नॉर्मल सा था, टफ नहीं था। बस यहां पर क्या था कि जो वो कहना चाह रहा है उसको आप किस तरीके से समझते हो, बाकी pure calculation. Metre per second को kilometre per hour, kilometre per hour को मीटर पर सेकंड। अगला क्वेश्चन सिंप्लीफाई करना है, यानी बॉडमास का रूल लगाना है, जिसमें हमें पता है सबसे पहले डिवाइड सॉल्व होता है। इसको काटेंगे कितना आ जाएगा, पांच आ जाएगा। तो हमारा 3690 माइनस पांच और फिर तो मल्टीप्लाई सॉल्व होगा, पांच तिया पंद्रह, तो हमारे पास कितना आ जाएगा 75, 3675। तो देखो सिंपल सा क्वेश्चन था कि नहीं था, तो सिंपल क्वेश्चन भी मिलेंगे और थोड़े सा ये हो सकता है कि आपको सोचने वाले क्वेश्चन मिले, यानी लैंग्वेज बेस मिले। जैसे ये वाला क्वेश्चन है, प्रेरणा स्थान ए से पांच बजे शुरू करती है, वह स्थान बी पर आधे घंटे के लिए रुकती है और फिर 30 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चलाती है। यदि वह स्थान सी पर आ, क्या करती है, साढ़े आठ बजे सुबह पहुंच जाती है। ठीक है, पांच प्रातः टाइम नहीं दे रखा क्या, यहां पर देखो टाइम था, पांच बजे शुरू करती है, ठीक है, और कहां पर पहुंच रही है आपके पास, साढ़े आठ बजे पहुंच रही है। और जो स्थान ए से क्या था, 100 किलोमीटर की दूरी पर था। तो देखो ये क्वेश्चन ऐसे होते हैं जहां पर आपको थोड़ा सा ऑप्शन का क्या करना पड़ेगा, यूज करना पड़ेगा। जैसे अगर हम एक काम करते हैं, पहला ऑप्शन मान लेते हैं कि ए से बी तक की जो दूरी है वो कितनी है, 25। तो कंडीशन क्या थी कि ए से लेकर वो बी तक गया, फिर बी से लेकर कहां तक गया, सी तक। लेकिन ए से लेकर सी तक की अगर मैं बात करता हूं, ये डिस्टेंस कितना है, 100 किलोमीटर का, और ए से लेकर बी तक का डिस्टेंस जो है वो कितना है, 25 का। तो अगर मैं बी से लेकर सी तक की बात करूं तो बी से लेकर सी तक का डिस्टेंस कितना होगा, 75 किलोमीटर होगा। ठीक है, चलो यहां तक कोई दिक्कत नहीं थी, जैसा जैसा उसने बोला है उस हिसाब से हमने समझा है। अभी के क्वेश्चन को सॉल्व करना हमने स्टार्ट नहीं करा है, सिर्फ ऑप्शन को पुट करा है। अब यहां पर क्या होता है कि टाइम आपका उसी हिसाब से होना चाहिए, यानी ए जो है वो 50 किलोमीटर पर आवर की चाल से चलता है, आधे घंटे के लिए वो क्या करता है आपके पास, बी पर रुकता है, फिर 30 किलोमीटर की स्पीड से वो चलता है और कहां पर पहुंचता है, सी पर साढ़े आठ बजे। टोटल टाइम अगर मैं देखूं कितना लगा, तो पांच बजे स्टार्ट करा था, साढ़े आठ बजे हो गए हैं। टोटल हमारे पास कितने घंटे हैं, साढ़े तीन घंटे। ठीक है, साढ़े तीन घंटे है। साढ़े तीन घंटे में से आधा घंटा उसने रेस्ट करा था, यानी ड्राइव उसने सिर्फ और सिर्फ कितने घंटे करी है, तीन घंटे उसने ड्राइव करी है। ठीक है, क्या करा है, तीन घंटे ड्राइव करा है। अब स्पीड क्या थी, सबसे पहले थी 50 किलोमीटर पर आवर, उसके बाद कितनी है, 30 किलोमीटर पर आवर। अब यहां पर देखो मेरे पास डिस्टेंस भी है, स्पीड भी है, डिस्टेंस भी है, स्पीड भी है, इन दोनों का टोटल अगर मेरे पास तीन घंटे आ गया तो मेरा क्वेश्चन ये सही हो जाएगा। तो सबसे पहले अगर मैं देखूं टाइम निकालूं तो टाइम बराबर क्या होता है, समय बराबर दूरी बटे कितना चाल। तो मैंने यहां पर काटा तो कितना आ गया, आधा घंटा आ गया, आधा घंटा उसको यहां पर लगा। फिर यहां पर देखते हैं डिस्टेंस कितना है, पिचहत्तर डिवाइडेड बाय कितना है आपके पास, तीस है। काटेंगे तीस दूनी साठ और फिर बचा पंद्रह, जो क्या होता है आधा, ढाई घंटे इसको यहां पर लगे। तो आधा घंटा उसे ए से लेकर बी तक लगा, ढाई घंटे उसे बी से लेकर सी तक लगे, आधा और ढाई कितना हो जाएगा आपका, तीन घंटे। तो टोटल कितने लग रहे हैं, तीन घंटे, और यही हम लोगों ने करा था। तो ऑप्शन हमारा क्या होगा, ए। तो थोड़ा सा ये लॉजिकल क्वेश्चन था, ठीक है, तो कह सकते हैं कि मॉडरेट क्वेश्चन था, जहां पर हमें थोड़ा सा क्या करना पड़ा है, एक्स्ट्रा सोचना पड़ा है, डायरेक्ट यहां पर कुछ भी नहीं था। तो इसका मतलब क्या है कि मैथ्स ठीक ठाक है, ठीक ठाक यानी कैलकुलेटिव भी है, सिंपल भी है और थोड़ी सी सोचने वाली भी है। दो क्वेश्चन हमें ऐसे मिल गए जहां पर उसने लैंग्वेज का यूज कर रखा है, बस उसके अलावा कुछ नहीं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखते हैं। एक संख्या का आधा भाग उस संख्या के एक तिहाई से सत्रह अधिक है, फिर से लैंग्वेज आ गई, लेकिन कोई दिक्कत नहीं, जैसा जैसा बोले वैसा वैसा कर लो। एक संख्या मान लेते हैं x, उसका आधा भाग यानी x बटे दो, उस संख्या के एक तिहाई से, यह है उस संख्या का एक तिहाई, और एक तिहाई से क्या होना चाहिए, सत्रह ज्यादा होना चाहिए। जैसा बोला वैसा कर लिया। अब यहां से हम x की वैल्यू निकाल सकते हैं, तो x by two संख्या का आधा हिस्सा और संख्या के एक तिहाई हिस्से का डिफरेंस कितना है, सत्रह है। कैलकुलेट करेंगे, एलसीएम कितना आ जाएगा, छह, तीन की मल्टीप्लाई यहां पर आ जाएगी, दो की मल्टीप्लाई यहां पर हो जाएगी, बराबर सत्रह। तो यहां पर बचेगा हमारा x upon six बराबर सेवनटीन, x बराबर सत्रह गुणा छह, हमसे संख्या पूछी थी ना, सत्रह गुणा छह कितना होता है, एक सौ दो, यानी जो आपकी संख्या पूछी गई थी हमसे, थोड़ा सा लैंग्वेज बेस, वो कितनी आ जाएगी, एक सौ दो। सिंपल सा क्वेश्चन था, बस यहां पर क्या थी, लैंग्वेज थी। और अब एक थोड़ा सा अच्छा क्वेश्चन जहां पर आपको फिर से लगाना है लॉजिक। सिंपल इंटरेस्ट का क्वेश्चन है। उसने बोला चार साल में राशि 600 हो जाती है, तो ये चार साल का होगा मिश्रधन। चार साल में अगर 600 हो जाती है तो इसमें ब्याज भी तो जुड़ा हुआ होगा, तो टोटल मिलाकर वो 600 रुपए बन जाती है। और वही राशि अगर छह साल में मैं देखूं तो छह साल बाद वो कितनी हो जाती है, 650 रुपए हो जाती है। चार साल में वो 600 होती है और छह साल में कितनी होती है, 650। फिर से वही बिल्कुल छोटी सी चीज, कोई भी राशि बढ़ती क्यों है, जब उस पर मिलता है ब्याज। अच्छा, चार साल में राशि अगर 600 थी तो छह साल में भी 600 रहनी चाहिए थी, वो 650 क्यों हो गई? क्योंकि ये बीच के जो दो साल है ना, इन दो साल में क्या मिला होगा, ब्याज मिला होगा। इन दो साल में ब्याज कितना मिला होगा, जितना इनका डिफरेंस है, यानी कितना, पचास रुपए। मैं एक काम करता हूं, एक साल का ब्याज पता करता हूं, एक साल का ब्याज कितना हो जाएगा, पच्चीस रुपए हो जाएगा। अब अगर मेरे को मूलधन पता करना है तो आपको पता है, यानी प्रिंसिपल अगर मुझे पता करना है तो हमारे पास ये जो राशि है चार साल बाद वाली, इसमें चार साल का ब्याज जुड़ा हुआ है। तो अगर चार साल बाद की राशि में से आप चार साल का ब्याज माइनस कर दोगे तो आपको पता चल जाएगा आपने जमा कितने करे, लेकिन इंटरेस्ट निकालने के लिए पहले प्रिंसिपल निकालना पड़ेगा। तो मैं यहां से पता करता हूं चार साल का इंटरेस्ट कितना मिलेगा। तो एक साल में अगर पच्चीस मिल रहा है, चार साल में कितना मिलेगा, सौ मिलेगा। अब अगर मेरे को पता करना है मैंने जमा कितना करा था, तो चार साल में राशि ब्याज जुड़ने के बाद 600 हो जाती है, जिसमें से सौ रुपए ब्याज है, यानी आप लोगों ने कितने रुपए जमा करे होंगे, पांच सौ रुपए जमा करे होंगे। अब आपको यह भी पता है कि भाई ब्याज जो होता है वो हमेशा मूलधन पर मिलता है। एक साल का ब्याज कितना है, पचास रुपए, और आपने जमा कितने करे थे, पांच सौ रुपए इंटू हंड्रेड। अगर इसको हम कैलकुलेट करते हैं, दो से दो जीरो काटो, ये कितनी बार काटेगा इसको, दस बार काटेगा। अच्छा, एक साल में कितना था, पच्चीस था, हमने दो साल का ले लिया, पच्चीस बटे पाँच सौ गुणा दो जीरो काटे हमने इसको, पाँच कितनी बार काटेगा, पाँच बार, तो इसका मतलब ब्याज जो आपको मिल रहा होगा यहाँ पे पर ईयर वो कितना होगा, फाइव परसेंट। तो यहाँ पर हम लोगों ने रीजनिंग भी देख ली, हम लोगों ने मैथ्स भी देख लिया। रीजनिंग में हमने देखा कि बिल्कुल ही बेसिक बेसिक से क्वेश्चन थे, लेकिन मैथ्स में हमने देखा कि दो क्वेश्चन, दो या तीन क्वेश्चन ऐसे हैं जो हैं तो सिंपल लेकिन थोड़े से लॉजिकल थे, यानी वहां पर लैंग्वेज का यूज कर रखा था। तो इन क्वेश्चनों पर आप लोगों ने थोड़ा सा ध्यान देना है, क्योंकि लैंग्वेज वाले जो क्वेश्चन है अगर आप लैंग्वेज नहीं समझोगे तो वो एक्स्ट्रा टाइम हमारा खा जाते हैं। तो ये एक पेपर था 2022 में जो हुआ था, यहाँ पर हमने सॉल्व करा और हमने जाना कि भाई किस तरीके का पेपर था, रीजनिंग किस लेवल की थी, मैथ्स किस लेवल का था। तो लगभग इसी लेवल का आपकी बार भी रहने वाला है, यानी रीजनिंग थोड़ी सी हल्की वो रखेंगे और मैथ्स में क्या कर सकते हैं वो थोड़ा सा कैलकुलेटिव दे सकते हैं और थोड़ी सी लैंग्वेज बेस दे सकते हैं। तो यही चीज़ें और अच्छे से एनालाइज करने के लिए स्पेशल आप लोगों के लिए यूट्यूब पर एक कोर्स चलाया जा रहा है जो ढाई बजे चलता है, ठीक है, आपका थर्सडे से स्टार्ट हो रहा है। वहां पर हम डेली क्या करेंगे, पीवाईक्यू करेंगे, सिर्फ मैथ्स रीजनिंग नहीं, वो प्रॉपर आपका 25 मार्क्स का होगा और उस 25 मार्क्स में जीके, जीएस, साइंस, मैथ्स और रीजनिंग पूरा का पूरा कंप्लीट कराया जाएगा। सेम इसी तरीके से जहां पर हम क्वेश्चंस के लेवल का भी डिस्कस करेंगे और किस तरीके का पेपर था, कैलकुलेटिव था या फिर आपके पास थोड़ा सा लॉजिकल था, वो भी डिस्कस करेंगे। बाकी अगर आप लोग स्पेशल कोर्स चाहते हैं जहां पर प्रॉपर आपके पास यही चले चीजें, है ना, पीवाईक्यू नहीं, प्रॉपर आपके पास जैसे टेक्निकल नॉन टेक चले, तो आप ये कोर्स परचेस कर सकते हैं। 25% फिलहाल आपके पास ऑफ चल रहा है, तो आपको ट्रिपल नाइन के बदले सेवन फिफ्टी के आसपास का पड़ेगा। इसमें आपके पास जिस भी ट्रेड से आप लोग ने भरा है, चाहे फिटर हो, वेल्डर हो, टर्नर हो, मशीनिस्ट हो, चाहे इलेक्ट्रीशियन हो, वो सारे के सारे जिस भी ट्रेड के आप लोग हो ना, एलिजिबल अगर आप लोग हो तो एक कोर्स परचेस कर सकते हैं, जहां पर बहुत अच्छे से आप लोग क्या कर सकते हो, तैयारी कर सकते हो, क्योंकि बहुत ज़्यादा टाइम आपके पास है नहीं। तो फटाफट से आप लोग यहाँ पर इनरोल हो जाइए, कोर्स परचेस कीजिए और अपनी तैयारी को स्टार्ट कर दीजिए। लेकिन अगर आपको सस्ते में ये चाहिए तो कोड लगाना पड़ेगा, कोड है एम आई ई एस। लेकिन ये कोड लगाने के लिए, ये कोर्स परचेस करने के लिए आपको हमारी ऐप डाउनलोड करनी पड़ेगी। तो प्ले स्टोर पर जाइए, Make It Easy Skills हमारी ऐप है, उसको डाउनलोड कीजिए, लॉगिन रजिस्टर कीजिए, ये वाला कोर्स दिखेगा, आप उसको परचेस कर सकते हैं और अपनी तैयारी स्टार्ट कर सकते हैं एक अच्छे तरीके से। बाकी कोई भी अगर आपको कंफ्यूजन है, कोई भी डाउट है, तो हमें इस नंबर पर आप लोग कॉल कर सकते हैं, eight two double six zero nine six four six four पे। तो फिलहाल आज के सेशन में इतना ही है, बाकी मिलते हैं आपसे यूट्यूब पर डेली ढाई बजे। Okay, thank you.